हेलो व्यूवर्स, कैसे हैं आप सब लोग? I hope कि बहुत अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आपको क्या लगता है veg biryani होती है या नहीं होती, या फिर सिर्फ पुलाव होता है, या veg biryani वाकई में इसका अस्तित्व कुछ है? हम इन सारी बहस में बिल्कुल नहीं पड़ने वाले हैं। हम तो स्वाद के पीछे पड़ने वाले लोगों में से हैं जो घर की अवेलेबल चीज़ों से बहुत ही सर्वोत्कृष्ट खाना, सर्वोत्तम स्वाद वाला खाना बनाने की कोशिश करते हैं। और वही आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि घर की अवेलेबल चीज़ों से कैसे veg biryani बनाई जा सकती है, वो भी बहुत बढ़िया वाली। तो चलिए बिना समय गवाए इसे शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैंने कढ़ाई में घी गरम कर लिया है। आप चाहे तो ऑयल का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। और यहाँ पे मैंने चार से पाँच मीडियम साइज़ के प्याज को स्लाइस कर लिया है और उन्हें तेल में रख दिया है। दूसरी तरफ मैंने यहाँ पे जितने भी वेजिटेबल्स मुझे पसंद है वो वेजिटेबल्स यहाँ पे चॉप करके अच्छे से वॉश कर लिए हैं। साथ ही मैंने soya chunks भी लिए हैं जिन्हें अच्छे से मैंने गर्म पानी में भिगो लिया था और उसका पानी ड्रेन कर लिया था। अब इन सारे वेजिटेबल्स को मैंने इकट्ठा कर लिया है। आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं, मैं बिरयानी ज़्यादा क्वांटिटी में बना रही हूँ इसलिए इसको दो हिस्सों में डिवाइड करूँगी। इसके बाद मैंने डाल दिया है लाल मिर्च आधा चम्मच, आधा चम्मच हल्दी, एक चम्मच धनिया पाउडर और डाल दिया है लगभग एक चम्मच गरम मसाला। अब इसको अच्छे से मिक्स करना है। मिक्स करने से पहले हम इसमें डालने वाले हैं दही। मैंने लगभग यहाँ पे साढ़े तीन सौ से चार सौ ग्राम दही यूज़ किया है। आप वेजिटेबल जिस हिसाब से यूज़ करेंगे उतना क्वांटिटी में आप दही कम या ज़्यादा कर सकते हैं। बस दही पूरी सब्जियों पे कोट हो जाए इतना दही हम इस्तेमाल करेंगे। बहुत ज़्यादा खट्टा वाला दही इस्तेमाल नहीं किया है, ये नॉर्मल दही है जो इस्तेमाल किया है। अब इसको हम अच्छे से मिक्स करने वाले हैं और मिक्स करके कोई यहाँ पे इस समय नमक भी ऐड करता है, पर हम नमक ऐड नहीं करने वाले हैं। यहाँ पे इसमें डालने से ये पानी छोड़ने लगेगा दही और सब्ज़ी अभी, तो इस वजह से ना वो पूरा गीला गीला हो जाएगा, तो हमें वो नहीं चाहिए। हमें अच्छे से दही की कोटिंग चाहिए सब्जियों पे और थोड़ी देर हम इसे मैरिनेट होने के लिए छोड़ देंगे। तब तक हम पुलाव की दूसरी तैयारी करते हैं। अब देखिए प्याज भी यहाँ हमारे लगभग भुन चुके हैं। प्याज को जब भी भूने आँच बिल्कुल लो पे रखिए। यहाँ पे मैंने इंडक्शन पे भून रही हूँ तो मैंने हंड्रेड पे इसका टेम्परेचर रखा हुआ है। और अगर आप गैस पे करते हैं तो बिल्कुल लो फ्लेम पे आप इसे भूनिए, वरना ये काले हो जाएंगे। हमें इसे ब्राउन रखना है। तो बस अब ये देखिए हमारे अच्छे से भुन के रेडी हो चुके हैं प्याज। दूसरी तरफ कुकर में मैंने तीन से चार ग्लास पानी रख दिया है, जिसमें मैंने दो तेज़ पत्ता, एक बड़ी इलायची डाली है, साथ ही डाले हैं छोटी इलायची से दो से तीन टुकड़े, जिसे मैंने अच्छे से बीच से तोड़ लिया है ताकि अच्छा फ्लेवर आ जाए। अब यहाँ दो से तीन लौंग भी डाल दी है मैंने और डाल दिया है नमक। नमक मैंने दो से एक से डेढ़ चम्मच डाला है, क्योंकि एक्सेस वाटर हम जब निकालेंगे तो नमक भी निकल जाएगा, तो नमक थोड़ा ठीक से ही डालेंगे। इसके बाद डाले हैं बासमती चावल। आप चाहे आपके पास कोई भी लंबे चावल अवेलेबल हो वो भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं यहाँ पे।
अब यहाँ पे मैंने तड़के के लिए किया है, घी का ही इस्तेमाल किया है। दो से ढाई चम्मच घी लिया है, जिसमें डाला है जीरा, शाही जीरा डाला है और डाला है एक बड़ा प्याज और दो से तीन स्लेटेड करी हुई हरी मिर्चें। अब ये अच्छे से भुन जाएंगी। इसके बाद हमने जो मैरिनेट करके हमारी वेजीज रखी हुई थी वो वेजीज हम इसमें डाल देंगे। मैंने कोई वेजीज बॉईल नहीं की थी, अब बस सीधा हम इसमें पैन में डालने वाले हैं। देख सकते हैं आप, मैंने मैंने प्याज को चलाया नहीं है। यहाँ पे लो फ्लेम पे कर दी थी मैंने गैस जब ये मैंने सब्ज़ी डालनी शुरू की थी। तो आप ध्यान रखिएगा कि जब आप सब्जियाँ डालें तो आप फ्लेम को बिल्कुल लो कर दीजिए। अब बस एक लेयर हमने यहाँ पे वेजिस की लगा लेनी है। थोड़ा सा नमक यहाँ पे हम ऐड करने वाले हैं, इतना कि उसका फ्लेवर सब्जियों में आ जाए और साथ ही सब्जियाँ भी जल्दी से पक जाए। हमें ये ध्यान रखना होगा कि हमने चावलों में भी ज़्यादा नमक डाला है, तो उस हिसाब से ही आप नमक का इस्तेमाल करेंगे। अब यहाँ पे हमने मीडियम टू लो फ्लेम रखी है, तो थोड़ी थोड़ी देर में ना वेजेस निकाल के हम देखते रहेंगे कि ये हमें कम से कम अस्सी परसेंट कुक करना है। साथ ही हमें जो चावल बॉईल किया था वो भी हमें अस्सी परसेंट ही कुक करना है, उससे ज़्यादा हमें कुक नहीं करना है। अब ये थोड़ा सा कसर थी इसमें, तो मैंने फिर से ढक के इसको लीड लगा के पकने दिया है। यहाँ पे मैं फिर से एक बार चेक कर रही हूँ, अभी भी मुझे ऐसा लग रहा है जैसे फिफ्टी परसेंट वेजिस कुक हुई है, तो मैंने फिर से लीड लगा दी है। देखिए मैंने जो चंक्स रखे हैं ना वेजिस के, थोड़े बड़े रखे हैं क्योंकि मुझे थोड़े से चंकी चंकी अच्छे लगते हैं। अगर आप चाहे तो वेजिस थोड़े कट छोटे कट कर सकते हैं, जिससे टाइम बच सकता है, लेकिन ये जो वेजिस के चंक्स दिखते हैं ना बिरयानी में तो बहुत अच्छा लगता है। साथ ही मैंने गार्निश के लिए यहाँ पे डाल दिया सबसे पहले प्याज, उसके बाद धनिया। अगर आपके पास पुदीना अवेलेबल है तो आप ज़रूर से डालिएगा। अब यहाँ पे मैंने लगा दी है राइस की लेयर। हमारे राइस भी अच्छे से कुक हो चुके थे, सेवेंटी टू एटी परसेंट हमने कुक किया था राइस को। अब राइस के हम लेयर लगा लेंगे। अगर आप चाहे तो आप एक एक करके लेयर भी लगा सकते हैं वेजिस की दूसरी हांडी में, पर यहाँ पे मैंने एक ही लेयर में सारे राइस अपने डाल दिए हैं। साथ में डाल दिया ऊपर से धनिया पत्ते। पुदीना पत्ता मेरे पास अवेलेबल नहीं था, मगर आप ज़रूर पुदीना डालिए। और साथ में डाल दिए हैं जो भी हमने प्याज फ्राई करके रखे हुए थे। और साथ में मैंने डाला है केवड़ा एसेंस, ये ज़रा सा आप ज़रूर डालिए। मैंने ये वन फोर्थ ढक्कन के करीब डाला होगा, यहाँ पे कुछ ड्रॉप्स ही डालेंगे पर इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। साथ ही यहाँ पे मैंने लिया है दूध, जिसमें मैंने फूड कलर ऐड किया था। आप चाहे तो केसर भी डाल सकते हैं अगर आपके पास अवेलेबल हो तो। और यहाँ पे हम फॉइल पेपर से कवर करेंगे और इसे ढक के अच्छे से सील कर देंगे। आप चाहे तो यहाँ पे गुथा हुआ आटा भी उससे भी सील कर सकते हैं। खाना बनाने का मेन उद्देश्य ये होता है कि खाना स्वाद बने। अगर कुछ चीज़ें अवेलेबल नहीं भी है तो घर की चीज़ों से कितना अच्छा हम बना सकते हैं, हम बनाएं।
ज़रूरी नहीं कि हर चीज़ के लिए उठ के हमें मार्केट जाना है और फिर चीज़ें लानी है तभी हम अच्छा खाना बना सकते हैं। घर की अवेलेबल चीज़ों से भी हम बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट और अच्छा खाना बना सकते हैं। यहाँ पे मैंने दम लगाया है बिल्कुल ही लो फ्लेम पे पंद्रह से बीस मिनट तक। आप बीच में एक बार खोल के चेक भी कर सकते हैं। इतनी बढ़िया बिरयानी बन के रेडी हुई है, आप देख सकते हैं बिल्कुल। हालांकि हम इस बिल्कुल बहस में पड़ने नहीं वाले कि veg biryani होती है या नहीं, हमें स्वाद से मतलब है। और यकीन मानिए इसका स्वाद लाजवाब था। और केवड़ा की जो भीनी भीनी सी खुशबू आ रही थी ना, अगर आप इसमें केसर डालते तो इसमें और भी चार चांद लग जाएंगे। और ये देखिए मैं आपको सर्व भी करके दिखाती हूँ, दाना दाना बिल्कुल खिला हुआ बना है और हमारे सारे वेजीज इतने बढ़िया से पक्के रेडी हुए हैं। ये देखिए मैं आपको सर्व करके दिखाती हूँ, लग रही है ना बिल्कुल बिरयानी जैसी। और ये देखिए हमारे वेजीज एक एक दाना खिला खिला है हमारे चावलों का। यहाँ पे हमको वेजेस दिखाती हूँ, कितने अच्छे से देखिए मॉइस्चर अभी भी कायम है उसका, साथ में चंक्स भी नज़र आ रहे हैं और इतनी बढ़िया सब्जी भी पक्के रेडी हुई है और इतनी टेस्टी लग रही थी, यकीन मानिए इतनी ज़्यादा टेस्टी ये लग रही थी बिरयानी। मैं आपको काश टेस्ट करा पाती है खाना तो आप भी मान जाते कि हाँ ये बिरयानी एक बार बनाना तो ज़रूर बनता है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, साथ ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। देखिए मैं आपको दिखाने के लिए यहाँ पे गोभी तोड़ के दिखा रही हूँ, ये कितने अच्छे से पक चुकी है, फिर भी चंक्स है, साथ ही हमारा ये soya chunks है, इतने अच्छे से इसमें मसाला एब्जॉर्ब हो चुका था और अंदर से ये बिल्कुल भी ऐसे पानी पानी स्वाद नहीं लग रहा था, बहुत ही टेस्टी बना था।